जारकंड के जनपत पश्यम सिंभूम के चक्रधरपुर सहर के उर्दो टाउन हाइ स्कूल के पीछे खटाल की दो मवेशियों की एक्सपारे बिसकट खाने से मौत हो गई है जबके तीन मवेशी बीमार हो गए है इस सम्मंध में मवेशी मालिक आदिल गदी ने चक्रधरपुर धाना में लिखे सिकायत की है आदिल गदी ने बताया कि मवेशियों के मरने से उनका दो लाख रुपय का नुकसान हो गया है उन्होंने बताया कि पोश्ट आफिस रोड निवासी व्यवसाई राजु केजरिव 12 सेप्टेंबर की साम को साथ कार्टून पतंजली कंपनी के विसकेट लेकर खटाल आये हुए थे जिसमें से दो कार्टून विसकेट उन्होंने स्वयम खिला दिये थे पांच कार्टून देकर गया था जिसमें से तीन कार्टून विसकेट पांच मवेशियों को खिला दिय जिन मवेशियों को बिसकेट खिलाये थे, उन सभी मवेशियों की तवियत बिगड गई, मवेशी पतला और खून जैसा सौच करने लगे, इस संबन्द में उन्होंने पसु चिकेसकों से संपर्क किया, तो उन्होंने पॉयजन हो जाने की बात बताई, वहीं उन्होंने चिके कारी मिलने के बाद दूद खरीदने वाले लोगों ने भी फिलहाल दूद लेने से मना कर दिया बिस्केट की पैकिंग आठ अपरेल 2019 को हुई थी इस सम्मध में चक्रधरपुर के थाना प्रभारी प्रवीर कुमार ने बताया कि बिस्केट खाने से मवेसी की मौत होने की सिका लगतर को लेकर आए जाकर भानीय होनी होने चबाए फिर गयाई जाकर भुड़ी मौटए हुई हुई कि खुम पैकर दो भीए है अपने से लाग्छे दिया साइकल से लाकि पुछे इतना काटुन दिया कितना काटून खा लिए गया जोड़ा गई दिन गई ओर सिरियस है डाक्टर क्या बोल रहे हैं डाक्टर बोल रहा है घिलाने से एफेक्षन हो गया अब जाके हम बोले तो बोलता ले ओ देखो हम खा रहे हैं तो हम तो भाईया पड़े लिखे नहीं हम जाहिल अदमी हैं हम जान जन्वर का काम करते ना लिखा-पड़ी करते ना कुछ करते हैं इन लोग देखा तो बोलाई तो जेच फेल है इसी से आपका रोजी रोटी इसी से चलता है अखंड भारत नियूश के लिए रवी संकर की रिपोर्ट पश्चिम सिंग भूम